हेलो फ्रेंड्स, आज हम क्लास फिफ्थ का चैप्टर नंबर एट करेंगे, मैपिंग योर वे। यानी कि हम इस इस चैप्टर में जो है मैप के बारे में पढ़ेंगे। इस चैप्टर में मैं इस चैप्टर के अंदर मैप दे रखे हैं, तो स्टार्ट करते हैं। Ashi is going to India Gate to see the Republic Day parade with the other children to her of her school. यानी कि जो आशी है अपने स्कूल के बच्चों के साथ इंडिया गेट जाती है रिपब्लिक डे की जो परेड देखने के लिए। As the children settle down, जैसे बच्चे सब वहां पे बैठ जाते हैं, they hear the something about India Gate on the loud speaker. तो उनको कुछ अनाउंसमेंट सुनाई देती है लाउड लाउड स्पीकर के ऊपर इंडिया गेट के लिए। To the right of the President of India is the India Gate, यानी कि to the right of the President is India Gate. जो इंडिया गेट की राइट साइड थे वहां पे प्रेसिडेंट थे। The this was built in memory of the Indian soldier who died the First World War. ये क्यों जो परेड है ये क्यों निकाली जाती थी? ये परेड इसलिए निकाली जाती थी जब जब इसकी स्टार्टिंग हुई थी कि जो सोल्जर्स मर जाते थे, जो सोल्जर मर गए थे फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में, उनकी याद में जो है, उनकी मेमोरी में ये परेड जो है निकाली जाती थी। There are lots of people sitting on the both side of Rajpath, यानी कि बहुत सारे लोग जो है राजपथ की साइड पे बैठे हुए थे। The main road along along which the parade passes, जो मेन रोड थी वहां से जो है परेड जो निकल रही थी। Children are talking about the building they can see around them, और बच्चे बात कर रहे थे जो उसके आसपास बिल्डिंग से उनको देख के वो बात कर रहे थे। उसके बाद है here is a photograph taken from a helicopter, और हेलीकॉप्टर से भी कुछ फोटोग्राफ्स ली, ली जा रही थी, ली हुई थी। You can see Rajpath, the road which join India Gate to Rashtrapati Bhavan, mark where on Rajpath will Aditi be. देखो यहाँ पे ना ये पिक्चर दे रखी है, यहाँ पे एक फोटो दे रखी है, ये देखो यहाँ पे इंडिया गेट है और इंडिया गेट के सामने ये बिल्कुल सामने स्ट्रेट रोड जाती है बिल्कुल सीधी, और इसके साइड में हमें ये मैप दे रखा है, ठीक है। तो ये देखो यहाँ पे ये इंडिया गेट है और इंडिया गेट जैसे यहाँ पे ये इंडिया गेट दे रखा है, ऐसे यहाँ पे ये जो है इंडिया गेट है और इसके बिल्कुल स्ट्रेट ये सामने जो है ये रोड जा रही है। तो अब हमने इस मैप और इस फोटो को देख के जो है कुछ क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। तो यहाँ पर है where mark where on Rajpath will be will Aditi be, यानी कि इसमें ये पूछा है कि हमें ये देख के बताओ कि जो अदिति है वो राजपथ में कहाँ बैठी होगी, उस जगह पर हमें एक मार्क लगाना है। यानी कि राजपथ कहाँ है, ये राजपथ है। अब राजपथ में वो कहाँ बैठी होगी, अब राजपथ से इधर जो है यहाँ पे क्या है, इंडिया गेट है, ठीक है। अब अदिति जो है इंडिया गेट के आसपास ही बैठी होगी, अगर वो परेड देखने बैठी है तो इंडिया गेट के पास ही बैठी होगी। तो हम इस हेक्सागन में जो है एक मार्क लगा सकते हैं, स्टार लगा सकते हो, कोई सर्कल लगा सकते हो। तो अदिति जो है यहाँ पे बैठी होगी, तो यहाँ पे आप एक जो सर्कल या मार्क लगा सकते हो।
उसके बाद है have you seen a map, आपने कभी मैप देखा है अपनी सिटी का? तो इसका आंसर यस लिख सकते हैं। Look at the map one, अब आपको मैप वन में देखना है। Match it with the photo and find out where India Gate is. अब आपको जो है ये फोटो और इंडिया गेट का जो ये मैप दे रखा है, इन दोनों को आपने मैच करना है। Draw it on the map, ठीक है, अपने मैप में मैच करना है। तो सबसे पहले उन्होंने क्या पूछा है कि photo and find where the India Gate. Photo और मैप में जो है, फोटो में आपको फाइंड करना है कि इंडिया गेट कहाँ है। Match it with the photo and find out where India Gate, यानी कि फोटो में आपको क्या करना है, फाइंड करना है और बताना है कि इंडिया गेट कहाँ पे है। तो पहला उन्होंने क्या बोला है, have you seen the map of a city, तो आप लिखोगे yes I have seen the map of city. On matching the map one with the photo we find the position of India Gate is drawn on the map as shown. अब आप इसके अंदर जो है यहाँ पे देखो ड्रॉ कर रखा है इन्होंने, यहाँ पे ये इंडिया गेट है और यहाँ पे ये इंडिया गेट है जिसको हेक्सागन के ये बिल्कुल अंदर है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको इस मैप के अंदर ड्रॉ करना है, draw it on the map. यहाँ पे ये जो है ये इंडिया गेट है। उसके बाद है second, some road are show in this part on the map, look for them in the photo. कुछ जो है आपको रोड दिखा रखी है इस मैप के अंदर, तो वही जो है आपको सेम फोटो के अंदर भी देखनी है। देखो यहाँ पे क्या दे रखा है, यहाँ पे जो रोड दे रखी है उसके साथ में मार्ग का नेम भी लिखा है, बट यहाँ पे नहीं लिखा हुआ ना, यहाँ पे सीधी रोड दे रखी है। और ये सीधी रोड पे कौन कौन से मार्ग हैं वो मैप में बताया हुआ है। देखो यहाँ पर ये जो है इंडिया गेट है, इंडिया गेट जब स्टेट अगर हम सीधा जाते हैं तो राजपथ पड़ता है, राजपथ से आगे ये पूरी रोड जो है ये राजपथ की है और आगे जाके ये विजय चौक पड़ जाता है और विजय चौक के बाद यहाँ पे आगे जाके राष्ट्रपति भवन पड़ता है, जो कि यहाँ पे भी दिखाया हुआ है ये राष्ट्रपति भवन, ये राष्ट्रपति भवन है। उससे पहले यहाँ पे एक विजय चौक पड़ता है और ये सारी रोड जो है वो राजपथ है। जब हम इसमें टर्न कर जाते हैं, अगर इधर टर्न करें या उधर टर्न करें तो रफी मार्ग पड़ता है। ऐसे यहाँ से जब हम, अ, राजपथ इंडिया गेट से सीधा जाते हैं और सीधा चाहे हम राइट टर्न करें चाहे लेफ्ट टर्न करें तो यहाँ पे जनपथ पड़ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये एक एक पॉइंट दे रखे हैं यहाँ पे, ठीक है, और यहाँ पे ये इंडिया गेट दे रखा है। अब उसके बाद उन्होंने बोला है, तो ये जो क्वेश्चन था some road are show in this part of the map, look from them in the photo, second question जो हम कर रहे थे, तो यहाँ पे हम ये लिख सकते हैं इसमें the road show in this part of the map are clearly visible in the photo. ये जो हमने मैप हम देख रहे हैं बिल्कुल क्लियरली विजिबल, यहाँ पे भी बिल्कुल क्लियर दिख रहा है वो सेम चीज। अब है name road that you will cross on your way from Rashtrapati Bhavan to India Gate. अब जो है रोड जो क्रॉस करते हो आप, जो राष्ट्रपति भवन से लेके इंडिया गेट तक के बीच में कौन कौन से रास्ते पड़ते हैं वो आपको लिखने हैं, जैसे हमने यहाँ पढ़ा था कौन कौन से पड़ते हैं। राष्ट्रपति भवन से लेके इंडिया गेट रफी मार्ग पड़ता है, ठीक है, रफी मार्ग है, जनपथ पड़ता है बीच में, रफी मार्ग पड़ेगा, जनपथ पड़ेगा, और यहाँ पे ये मानसिंह रोड भी पड़ता है। ये सब जगह जो हैं रास्ते में इसके क्रॉस करो। Name the road that will cross on your way, क्या लिखा हुआ? Name the road you will cross on your way from Rashtrapati Bhavan to India Gate. जो राष्ट्रपति भवन से लेके इंडिया गेट का जो रास्ता है उसके बीच में कौन कौन से जो रोड क्रॉस में पड़ते हैं? रफी मार्ग, जनपथ और मानसिंह रोड, यानी कि रफी मार्ग, जनपथ और मानसिंह रोड, ये तीनों जो है क्रॉस में पड़ते हैं। उसके बाद है look from the national stadium in map one, can you see the photo in, देखो यहाँ पे जो है ये नेशनल स्टेडियम यहाँ दे रखा है, यानी कि यहाँ पे इंडिया गेट है, उसके जो बैक साइड पे क्या दे रखा है नेशनल स्टेडियम, बट हमें यहाँ पे कहीं पे भी नेशनल स्टेडियम नहीं दिखा रखा फोटो के अंदर, इंडिया गेट के बैक साइड पे कोई नेशनल स्टेडियम नहीं दिखा रखा। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, यहाँ लिखेंगे the national stadium in map one, I can not see it in the photo. ठीक है, आगे देखते हैं 114 पेज पे द सेंट्रल हेक्सागोन। अब यहाँ पे सेंट्रल हेक्सागोन की बात हो रही है। If we zoom in the look more closely at the one part of the map it's look like this. अगर वही वाला पार्ट, यही वाला जो पार्ट हमने अभी यहाँ देखा था, जो इधर देखा था हमने ये हेक्सागोन वाला, अगर इसको क्लोजली देखें, पास में से देखें तो ये ऐसा दिखेगा। ठीक है, उसके बाद अब क्वेश्चन क्या बन रहा है, look at the shape of the yellow area. इस येलो एरिया की शेप देखो। Have you seen the shape before, क्या आपने ये शेप पहले देखी है? How many side does it have, तो आपने ये शेप देखनी है। Have you seen this shape, yes I have seen this shape before, आपने पहले देखी होगी, बिल्कुल देखी होगी। How many side does it have, इसकी कितनी साइड्स हैं, कितनी साइड्स हैं, one two three four five six, कितनी साइड्स हैं इसकी, सिक्स साइड्स हैं। उसके बाद है if you are walking on Rajpath then after India Gate on which side would children park be. जब आप, अ, राजपथ से इंडिया गेट की तरफ आ-, आते हैं, यानी कि ये राजपथ है और राजपथ से जब इंडिया गेट की तरफ आते हैं तो कौन सी साइड पे जो है वो चिल्ड्रन पार्क पड़ता है। तो देखो ये जो अब राजपथ से इंडिया गेट की तरफ आते हैं, इधर जब इधर आगे की तरफ बढ़ते हैं, यहाँ पे ये जो इंडिया गेट है तो ये कौन सी साइड पर पड़ता है, चिल्ड्रन पार्क कहाँ दे रखा है हमें, चिल्ड्रन पार्क हमें इस साइड दे रखा है, यानी कि कौन सी साइड है ये, तो ये जो है राइट साइड पड़ेगा। राइट साइड कैसे पड़ेगा, अभी तो आपको अब जब इस टाइप से बुक देख रहे हो तो आपको लेफ्ट साइड लग रहा होगा, लेकिन हम जब उस साइड से आएँगे, इस साइड से आएँगे तो आपको ये राइट साइड पे ही पड़ेगा। आप बुक को जो है मूव करके भी देख सकते हैं, उल्टा करके भी देख सकते हैं, ये हमारा राइट साइड पे पड़ेगा, यानी कि इंडिया गेट के राइट साइड पे जो है चिल्ड्रन पार्क पड़ता है।
उसके बाद which of these road mark the biggest angle, हमें बिगेस्ट एंगल बताना है इसके अंदर। तो बिगेस्ट एंगल जो है कौन सी रोड पे पड़ रहा है, देखो यहाँ पे उन्होंने हमें तीन थ्री एंगल्स दे रखे हैं। एक एंगल हमें ये दे रखा है, एक एंगल हमें ये दे रखा है और एक एंगल हमें ये दे रखा है। तो आपको देखने से पता चल रहा है कि सबसे बड़ा एंगल जो है वो ये है, और वो कौन सा है, अशोका रोड और मानसिंह रोड वाला। तो इसलिए हम अशोका रोड और मानसिंह रोड पे जो है टिक लगाएँगे। उसके बाद सेकंड है which of the above pair of the road cut at right angle. अब राइट एंगल किससे बन रहा है, जनपथ और राजपथ से। देखो ये जो है इस टाइप से, अगर हम इस तरह से देखें बुक को घुमा के इस तरीके से, तो ये जो है एक राइट एंगल पड़ रहा है ऐसे, ये देखो, ठीक है। तो जनपथ और राजपथ वाला जो है एक राइट एंगल हो रहा है। उसके बाद आगे है वेटिंग फॉर द परेड। अब यहाँ पे जो है परेड की वेट हो रही है यहाँ पे कि अभी परेड शुरू होगी और वो देखेंगे। While waiting for the parade Kanchan and some of his friend wonder where this parade end. तो जब वो परेड शुरू होने वाली होती है तो बड़े हैरान होते हैं, सोचते हैं कि परेड कहाँ पे जाके खत्म होगी। Kanchan is carrying a newspaper in which the route of the parade is written. Kanchan के पास एक, एक न्यूज़पेपर लेके आती है जिसके अंदर पूरा उसका रूट लिखा हुआ है, कहाँ से लेके कहाँ तक स्टार्ट होगी। तो सबसे पहले विजय चौक जाएगी, फिर राजपथ जाएगी, इंडिया गेट जाएगी, उसके बाद तिलक मार्ग, बी एस जाफर मार्ग पे जाएगी और फिर सुभाष मार्ग, उसके बाद वो रेड फोर्ट पे आके फिनिश हो जाएगी। अब यहाँ पे ये सारा दे रखा है, ठीक है। अब इस मैप को देख के हमें क्वेश्चंस के आंसर बताने हैं। और नीचे उन्होंने हमें दे रखा है कि जो टू स्केल से जब आप देखोगे, इस मैप को मेजर करोगे, जब भी आपका टू सेंटीमीटर आएगा कहीं पे भी तो उसको आपने वन किलोमीटर मानना है, यानी कि टू सेंटीमीटर यहाँ पे इक्वल है वन किलोमीटर के, ठीक है। आप देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से हमसे क्या पूछा। उसके बाद ये आपस में बात भी कर रहे हैं, ये, ये क्या बात कर रहे हैं आपस में, hey see that India Gate is and this is the Rashtrapati Bhavan. तो ये आपस में क्या बात करें कि देखो वहां पे क्या है, ये इंडिया गेट है और ये यहाँ का राष्ट्रपति भवन है। उसके बाद बोलता है ये, ये जो है सेकंड, ये वाला पर्सन बोलता है कि मेरी मदर ने मुझे बोला है, my mother told me it is two kilometre from Vijay Chowk to India Gate. यानी कि उसकी मदर ने उसको क्या बोला है कि टू किलोमीटर पड़ता है विजय चौक से लेके इंडिया गेट। यानी कि हम इसको पहले देख लेते हैं, विजय चौक हमारा यहाँ पर है, ये है विजय चौक है और ये इंडिया गेट है। यानी कि विजय चौक से लेके इंडिया गेट का जो रास्ता है वो पूरा टू किलोमीटर है, ठीक है। टू किलोमीटर मतलब वन किलोमीटर, वन किलोमीटर में कितने सेंटीमीटर है यहाँ पे, टू सेंटीमीटर दे रखे हैं। तो टू किलोमीटर में इसके डबल हो जाएंगे फोर सेंटीमीटर। तो हम इसको ऐसे देखते हैं, टू किलोमीटर भी है ये और फोर सेंटीमीटर भी है ये, ठीक है। सेंटीमीटर का भी पता चल गया, किलोमीटर का भी। यहाँ, यहाँ हम लिख लेते हैं फोर सेंटीमीटर है और टू किलोमीटर ये रास्ता है पूरा कंप्लीट, ठीक है। आगे देखते हैं अब।
उसके बाद वो बोलता है and the long road between these is Rajpath. जो इसका जो लंबा रास्ता है उसके जो बीच में राजपथ है, on this mapping it is about the four centimetre. जैसे अभी मैंने आपको बताया वो फोर सेंटीमीटर ही बनेगा, यहाँ पे भी वही लिखा हुआ है फोर सेंटीमीटर है, जिसकी वजह से क्या है वो टू किलोमीटर रास्ता उसका बन जाता है। Let's guess how many kilometre long Rajpath is. अब यहाँ पे इन्होंने लिखा कि गेस करो कि राजपथ से जो है कितना किलोमीटर रास्ता होगा। उसके बाद लिखा you are right see the written at the bottom this map scale two centimetre one kilometre के। तुमने देखा, हाँ हमने उस, वो कह रहा है कि बिल्कुल सही, मैप के नीचे भी ये लिखा हुआ है कि जो टू सेंटीमीटर वन किलोमीटर के इक्वल है। अब आगे देखते हैं इसमें क्या क्वेश्चन है। मार्क द रूट. अब आपने रूट को जो मार्क करना है, trace the route of the parade in map three and mark India Gate and Rajpath. तो आपने क्या करना है, इंडिया गेट और राजपथ को जो है उसके अंदर मार्क करना है कि जो रास्ता उसका कितना दे रखा है। तो आपको इसमें इंडिया गेट और राजपथ जो है वो मार्क करना है। तो ये जो है वो क्या है, इंडिया गेट। यहाँ पे आप स्टार लगा के, यहाँ वैसे इन्होंने यहाँ पे कर रखा है, देखो यहाँ पे ये स्टार लगा, ये इंडिया गेट है। और इसके बाद ये, ये सारा मार्ग कौन सा है, ये राजपथ मार्ग है। तो यहाँ पे भी आप जो है स्टार लगा सकते हो या कोई और भी मार्क लगा सकते हो यहाँ पे। तो ये सारा राजपथ है। जैसे कि हमने पहले भी देखा था इंडिया गेट की जो स्ट्रेट रोड जा रही है राष्ट्रपति भवन विजय चौक की तरफ, वो सारी क्या है, राजपथ है। उसके बाद है look at the map carefully and find out. अब आपको मैप अच्छे से देखना और बताना है कि which of this is the longest road. सबसे बड़ी रोड बतानी है। बी एस जाफर मार्ग पड़ रहा है, सुभाष मार्ग या तिलक मार्ग। तिलक मार्ग जो है वो सबसे बड़ी रोड है। ये जो रोड है देखो तिलक मार्ग वाली जो रोड है ये सबसे बड़ी जो है यहाँ पे ये रोड है जो कि आगे भी जा रही है। तो इसका आंसर है Tilak Marg. If Rubia is coming from Jama Masjid to join the parade, guess about how far she will have to walk. अगर रूबिया को जामा मस्जिद की तरफ से आ रही है और उसने परेड को ज्वाइन करना है तो उसको कितना लंबा रास्ता पड़ेगा। देखो अगर वो जामा मस्जिद की तरफ से आ रही है, यहाँ पे जो है वो जामा मस्जिद है, ये, ये जो पॉइंट है ये जामा मस्जिद है। अगर जामा मस्जिद की तरफ से वो आ रही है तो यहाँ से जो है इसी रोड से, बहादुर शाह जफर रोड से जो है यहाँ से होती हुई जो परेड है वो रेड फोर्ट की तरफ आएगी। अगर वो यहाँ से आ रही है तो यहाँ से आते आते वो यहाँ पर जो है इस परेड को ज्वाइन कर लेगी। तो यानी कि ये रास्ता कितना पड़ेगा, यहाँ पे हम मेजर करके देख लेते हैं। ये रास्ता यहाँ से लेके यहाँ तक जो है ये टू सेंटीमीटर पड़ेगा, यानी कि टू सेंटीमीटर किसके बराबर है, वन किलोमीटर के बराबर है। यानी कि उसको कितना रास्ता पड़ेगा, वन किलोमीटर जो है उसको ये रास्ता पड़ेगा। तो Rubia is coming from the Jama Masjid join the parade, guess how far she will have to walk, one kilometre. उसको सिर्फ वन किलोमीटर चलना होगा जामा मस्जिद की तरफ से, तो रास्ते में जो है उस परेड को ज्वाइन कर लेगी। उसके बाद आता है total route of the parade is about how long. अब टोटल रूट बताना, थ्री किलोमीटर है, सिक्सटीन है, ट्वेंटी फाइव है या एट किलोमीटर है। तो देखो इसको हम इस तरीके से मेजर करेंगे।
जो ये रास्ता है, जो हमने विजय चौक से लेकर इंडिया गेट, यहाँ पर है इंडिया गेट, जो स्टार लगा हुआ है, इस स्टार से लेकर स्टार तक अगर मैं, अगर हम मेजर करें तो ये फोर सेंटीमीटर आता है, जो कि हमने भी पहले भी किया था, फोर सेंटीमीटर। अभी जो हमने पूरा रास्ता जो मेजर करना है ना, वो हम सेंटीमीटर्स में करेंगे, उसके बाद हम उसको किलोमीटर में चेंज करेंगे। तो यहाँ से लेके यहाँ तक कितना हो गया? फोर सेंटीमीटर। अब जो ये ये जो ये जो स्टार है, ये जो, ये बीच का जो सेंटर है, यहाँ से लेके ये पॉइंट जो है यहाँ का, यानी कि जो ये हम मेजर करेंगे तो ये भी कितना आ रहा है, ये भी जो देखो यहाँ से देख लो, देखो यहाँ से लेके अगर यहाँ तक इस स्टार, इस पॉइंट तक, ये जो हमें यहाँ दे रखा है, ये जो स्टार दे रखा है, ये देखो यहाँ पे आप ना एक एक पॉइंट लगा लीजिए, यहाँ से लेके यहाँ तक मेजर करोगे तो ये भी जो है ये फोर सेंटीमीटर, यानी ये भी फोर सेंटीमीटर, ये भी फोर सेंटीमीटर। अब इस पॉइंट से लेके आगे तक हम इसको मेजर करेंगे। अब यहाँ से लेके अगर यहाँ तक मेजर करें, यहाँ पे पॉइंट लगाते हैं क्योंकि उसके पास सुभाष मार्ग है, तो यहाँ से लेके अगर यहाँ तक देखिए तो ये थ्री सेंटीमीटर आ रहा है, ठीक है। अब इस पॉइंट से जो हमने पॉइंट लगाया है, इस पॉइंट से लेकर ये जो पूरा है यहाँ से लेकर ये यहाँ तक, ये पूरा जो है ये सुभाष मार्ग है, यानी कि हमको शॉर्ट शॉर्ट, यानी कि यहाँ से लेके पहले यहाँ तक मेजर करेंगे, फिर यहाँ से यहाँ तक, जिससे हमें क्लियर हो जाएगा। देखो ये यहाँ से यहाँ तक हो गया टू सेंटीमीटर, फिर आगे लेंगे तो ये भी हमारा यहाँ से यहाँ तक टू सेंटीमीटर, यानी कि टोटल सुभाष मार्ग का रास्ता कितना हो गया, फोर सेंटीमीटर। अब यहाँ पे जब आ जाएँगे तो यहाँ से लेके यहाँ इंडिया गेट, यहाँ रेड फोर्ट यहाँ है, तो यहाँ से लेके यहाँ तक का रास्ता मेजर करेंगे तो ये सिर्फ वन सेंटीमीटर आएगा, ठीक है। ये आ गया हमारा यहाँ से लेके यहाँ तक वन सेंटीमीटर। अब हम इन सबको प्लस कर लेंगे। यहाँ पे हमारा क्या आया था, four four three four one, देखो फोर सेंटीमीटर, फोर सेंटीमीटर, यहाँ पे भी हमारा आया था, कितनी बार फोर आया, वन टू थ्री, थ्री बार फोर आया, फोर सेंटीमीटर, और एक बार हमारा थ्री आया है और यहाँ पे एक बार हमारा ये फोर आया, तो हम इन दोनों को भी प्लस कर लेते हैं। ये थ्री और वन को प्लस कर देंगे तो कितना आ जाएगा, फोर सेंटीमीटर। सबको प्लस कर दो, one two three four, four है ना फोर, तो फोर फोर जा सिक्सटीन, यानी कि इन सबको प्लस करेंगे तो क्या आएगा, सिक्सटीन सेंटीमीटर। अब सिक्सटीन को जो है हमने टू से डिवाइड करना है, क्योंकि यहाँ पे हमें दे रखा है two centimetre equal to one kilometre, तो जो सिक्सटीन सेंटीमीटर हमारा आंसर आया उसको हम टू से डिवाइड कर देंगे तो टू एट जा सिक्सटीन, यानी कि हमारा जो ये रास्ता है कितने किलोमीटर हो गया यहाँ से लेके यहाँ तक, एट किलोमीटर, ठीक है। तो हमारा जो रास्ता है ये एट किलोमीटर यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। आपने इस तरीके से इसको जो है ये मेजर करना है। सबको पहले आपने जो है ये सेंटीमीटर में मेजर कर लेना है, उसके बाद आपने इन सबको प्लस करके टू से डिवाइड कर दोगे तो आपका किलोमीटर में आ जाएगा।
उसके बाद है as the parade passes by they see some children coming as and the elephant. तो मतलब उसके बाद ये सब जो चीजें यहाँ पे लिखी है कि वो कुछ ना कुछ जो है यहाँ पे देख रहे थे, एंजॉय कर रहे थे। तो they want to follow the parade the Red Fort. Gappu has seen the Red Fort before and tell them about the trip. तो ये सब इसमें लिखा कि वो जो इंजॉयमेंट कर रहे थे। उसके बाद है यहाँ पे trip to Red Fort. Trip to Red Fort में है when we reach Red Fort, जब वो रेड फोर्ट पहुँचे तो there was a long queue for ticket. तो वहाँ पे एक बहुत लंबी लाइन लगी हुई थी टिकट के लिए। The main entrance is called Lahori Gate. जो उसकी मेन एंट्रेंस जहाँ से एंट्री करते हैं उसको लाहौरी गेट बोला जाता है। After entering it we turn left into the long corridor with the little shop on both side. जब उसके अंदर एंट्री करते हैं तो एक छोटा सा, बड़ा लंबा सा कॉरिडोर टाइप बना हुआ है और दोनों साइड जो है उसकी शॉप्स बनी हुई है जिसको मीना बाजार कहा जाता है। I bought some lovely bangles from there for my sister. तो वहाँ से मैंने जो है सिस्टर के लिए बैंगल्स खरीदे। देखो यहाँ पे पिक्चर दे रखी है मीना बाजार, यहाँ से एंट्री करते हैं लाहौरी गेट, और यहाँ पे अब उन्होंने एक मैप दे रखा है रेड फोर्ट के अंदर का। अब इससे रिलेटेड जो है क्वेश्चन यहाँ पे आएँगे और नीचे यहाँ पे लिखा हुआ है स्केल का जितना भी वन सेंटीमीटर है वो हंड्रेड मीटर के बराबर है, इक्वल है, ठीक है। अब यहाँ पे जो है यहाँ पे दे रखा है नागर खाना, यहाँ पे दे रखा है where drum were beaten to shout out king message. जब उनको किंग का मैसेज देना होता था तो वो ये वो साइड है जहाँ पे वो शोर मचा के किंग का मैसेज देते थे। You can go straight to Nagar Khana and the reach Diwane. अगर अब इससे बिल्कुल सीधा जाएँगे तो दीवाने आम पड़ेगा। This is where the king use to meet the common people, जहाँ पे वो जो है राजा कॉमन पीपल से मिलता था। वॉकिंग स्ट्रेट द दीवाने आम, जब दीवाने आम से बिल्कुल सीधा जाएँगे तो वहाँ पे रंग महल मिल दिखेगा आपको, जो कि बहुत ही सुंदर बिल्डिंग है। And there were the three more building on their left side, उसके लेफ्ट साइड पे तीन और बिल्डिंग है। Look for these and map, जो कि आप मैप में देख सकते हैं। We walk left from the Rang Mahal, जब रंग महल से लेफ्ट की तरफ आप जाएँगे तो दीवाने खास पड़ेगा वहाँ पे, जो कि राजा किस लिए यूज करता था, मिनिस्टर्स मिलता था मिनिस्टर से, और कोई इंपॉर्टेंट लोग होते थे वहाँ पे वो मिलता था दीवाने खास में। उसके बाद यहाँ पे सबकी पिक्चर्स दे रखी है, रंग महल की दे रखी है, इनसाइड रंग महल, और यहाँ पे खास इनसाइड दीवाने खास के अंदर की। अब क्वेश्चंस क्या होते हैं यहाँ पे देखो, which of these is near river Yamuna, the Diwane, Diwane Aam and Diwane Khas. Near Yamuna के पास क्या पड़ेगा, देखो ये जो है यमुना यहाँ पे दिखाई हुई है इधर, तो इसके पास कौन सा जो है उन्होंने पूछा है पड़ेगा, दीवाने आम या दीवाने खास। तो हम देख लेते हैं दीवाने आम कहाँ है यहाँ पे, दीवाने आम तो इधर है लेकिन दीवाने खास इस साइड, यानी कि ये जो है ये दीवाने खास है। देखो यहाँ पे लिखा ना एरो दे रखा है, ये जगह जो दीवाने खास है तो ये इसके नियर पड़ेगी, तो इसका आंसर क्या होगा, दीवाने खास। Between which two building is Amar आराम घा। अब कौन सी बिल्डिंग जो है, किन दो बिल्डिंग के बीच में आराम घा पड़ता है? दीवाने खास और रंग महल के बीच में जो है वो आराम घा पड़ता है। देखो यहाँ पर ये दे रखा है, ये है आराम घा, ठीक है। तो यहाँ पे इसके इस साइड क्या है, ये दीवाने खास और इस साइड क्या है, रंग महल। तो रंग महल और दीवान खां के दीवान दीवाने खास के बीच में पड़ता है आराम खां। अब नेक्स्ट है which building do you pass while going from Rang Mahal to Hammam, यानी कि हमाम, जब आप रंग महल से हमाम की तरफ जाते हो तो कौन कौन सी बिल्डिंग पड़ती है? अमाम खां पड़ती है, आराम खां पड़ती है, दीवाने खास पड़ेगी और मोती मस्जिद पड़ेगी। हम देख लेते हैं रंग महल से हमाम, हमाम जो है वो ये रहा, ठीक है, और रंग महल जो है वो ये रहा। तो इसमें कौन कौन सी पड़े, रंग महल से जब जाएँगे तो रंग महल के पास जो है क्या पड़ेगा, यहाँ पे आराम खां पड़ेगा। आराम खां के बाद यहाँ पे क्या पड़ेगा, दीवाने खास पड़ेगा। और दीवाने खास के इधर इधर क्या पड़ेगा, ये जो है ये इधर ये पड़ेगा मोती मस्जिद। मोती मस्जिद के पास जो है यहाँ पे हमाम पड़ेगा, यानी कि हमाम के बीच में कौन कौन सी आ गई, आराम खां आ गई, दीवाने खास आ गई और मोती मस्जिद आ गई ये, ठीक है। उसके बाद इसका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, which building on this map is farthest from the Meena Bazaar, यानी कि मीना बाजार से सबसे दूर कौन सी जगह पड़ेगी अगर हम इस मैप में देखें तो। देखो मीना बाजार जो है वो यहाँ पर है और सबसे दूर जो इसमें पड़ेगा वो पड़ेगा हमाम, ठीक है। ये जो है इसमें सबसे दूर पड़ेगा क्योंकि देखो इधर से ये सब जो है ये सब इधर से अगर जाएँगे तो ये जो है सबसे दूर पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद about how far is Lahori Gate from a Diwane Khas. अब लाहौरी गेट से दीवाने खास का रास्ता कितना है, 600 किलोमीटर, क्योंकि उन्होंने क्या बोला था यहाँ पे स्केल में 1 सेंटीमीटर जो है वो 100 मीटर के बराबर है। जब हम इसका लाहौरी गेट से लेके दीवाने खास तक का रास्ता देखेंगे, इनकी यहाँ से लाहौरी गेट यहाँ से शुरू होगा और जब हम इसका रास्ता यहाँ तक देखेंगे दीवाने खास तक तो ये 6 सेंटीमीटर आएगा। यहाँ पे सब में 1 1 सेंटीमीटर आएगा। देखो पहले यहाँ से लेके मीना बाजार से लेके यहाँ तक का रास्ता, ये इस पॉइंट से, फिर इस पॉइंट से लेके यहाँ तक का 2 सेंटीमीटर, फिर ये 3 सेंटीमीटर, फिर आमे दीवान से लेके यहाँ तक ये 4 सेंटीमीटर, फिर यहाँ से लेके यहाँ तक 5 और यहाँ से लेके यहाँ तक 6 सेंटीमीटर। तो इस तरीके से जो है ये सारा 6 सेंटीमीटर पड़ेगा और 6 सेंटीमीटर जो वो 600 मीटर के इक्वल होगा, क्योंकि यहाँ पे लिखा है 1 centimetre equal to 100 metre, ठीक है। तो इस तरीके से ये हमारा 600 मीटर जो है इसका आंसर होगा। तो अभी हम इस जो इस वीडियो में यहाँ पे 118 यानी कि 118 पेज तक ही कंप्लीट करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम इसका आगे का पार्ट करेंगे। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगे तो उसको लाइक जरूर करें, अपने फ्रेंड के साथ इन वीडियोस को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन पर प्रेस करें ताकि आने वाली सभी वीडियोस आपको मिल सकें। Thank you.